ऐसे ही कोई Bollywood का बादशाह नहीं बन जाता। उसके लिए सालों की मेहनत लगती है, लोगों का आशीर्वाद लेना पड़ता है और सबसे बड़ी बात, सिर झुकाकर चलना पड़ता है। शाहरुख खान के बेटे आर्यन ड्रग्स केस में पिछले 19 दिनों से हिरासत में है, लेकिन इस मुश्किल वक्त में भी शाहरुख ने हिम्मत नहीं हारी है। कल जब एनसीबी के अधिकारी शाहरुख के घर मन्नत पहुँचे तो वहाँ कुछ ऐसा हुआ कि खुद अधिकारी भी हैरान रह गए। शाहरुख के घर में नौकरों की कोई कमी नहीं है। शाहरुख के घर एनसीबी के अधिकारी वीवी सिंह अपने कुछ ऑफिसर्स के साथ पहुँचे थे। उन्हें आर्यन से जुड़ा हुआ एक नोटिस देना था और कुछ पेपर वर्क भी करना था। जब शाहरुख को पता चला कि एनसीबी के कुछ अधिकारी आए हैं तो उन्होंने खुद उनका स्वागत किया। शाहरुख ने अधिकारियों को बैठाया और उनसे नाश्ते के लिए पूछा। अधिकारियों ने शाहरुख से कहा कि आर्यन की घर में जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जैसे लैपटॉप और मोबाइल हैं, वो आपको एनसीबी ऑफिस में जमा करानी होंगी। शाहरुख ने कहा कि वो जरूर जमा करवा देंगे। इसके बाद जब एनसीबी के अधिकारी जाने लगे तो शाहरुख ने उन सब की तारीफ की। शाहरुख ने कहा कि एनसीबी और उसके ऑफिसर्स बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन वो उम्मीद करते हैं कि जल्द ही उनके बेटे आर्यन भी जेल से रिहा हो जाएँगे। इन दिनों तो पूरा Bollywood सिर्फ एनसीबी को कोसने पर लगा है। स्टार्स यही कह रहे हैं कि एनसीबी आर्यन के साथ बुरा बर्ताव कर रही है। वहीं दूसरी तरफ जिनका बेटा खुद जेल में है, उन्हीं शाहरुख खान ने एनसीबी के काम की तारीफ की है। शाहरुख का ये व्यवहार ही उन्हें दूसरे एक्टर्स से बड़ा बनाता है, इसलिए लोग उन्हें किंग कहते हैं। वाकई शाहरुख एक बेहतरीन एक्टर होने के साथ-साथ एक नेक इंसान भी हैं। फिलहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।